पंकू केड़ उस वेपारी को अपनी टोपियां बेचने के लिए किसी दूसरे गाउं में जाना पड़ा रास्ते में एक जंगल पड़ता था चलते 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 वो बहुत ठक गया तो उसने सोचा क्यों ना यहां पे मैं बिश्राम कर लो तो वो एक बड़ा सा पेड़ देखकर उसके नीचे बिश्राम करने के लिए बैठ गया और जैसे ही वो वहाँ वैठा ठका होने की बज़ा से उसकी आँख लग गई और वो सो गया उसी पेड़ के उपर कुछ नटखट शरार्ती बंदर भी रहते थे उन बंदरों ने नीचे टोपिया देखी वो एक दूसरे से कहने लगे और वाह इतनी रंग बिरंगी टोपिया इसने भी तोपी पहनी है चलो चलो हम भी टोपिया पहनते हैं और वो भटा हाँख से पेड़ से उतरे और जल्दी से सबने एक एक टोपी लेकर वापस पेड़ के उपर चड़ गए और वहाँ पैड़ गए थोड़ी देर के बाद उस टोपिया बेचने वाले वैपारी की आँख खुली उसने देखा अरे सारी की सारी टोपिया गाएव थी वो एक टाम घबरा गया और इदर उदर देखने लगा अरे मेरी टोपिया कहा गई कहा गई मेरी टोपिया तभी उसकी नजर उपर बैठे बंदरों के तरफ पड़ी तो वो समझ गया ओ तो ये टोपिया ये बंदर ले गया ए बंदरो तोपी बाले के दिमाग में एक विचार आया कि बंदर तो नकल्ची होते है तो उसने क्या किया फटा आक से बंदरों की तरफ देखकर अपनी टोपी सिरसिल उपर निकाली और उसको हवा में उचाला फिर पकड़ लिया बंदरों ने भी वैसे ही किया अब वो समझ गया कि ये बंदर जरूर मेरी नकल करेंगे अब की बार उसने अपने सिर से टोपी निकाली और उसे जमीन पर फैंक दिया बगदर तो रस ठहरे नकल ची, उन्होंने भी अपनी अपनी टोपिया निकाली और सीधी जमीन पर फैंट दी, फिर क्या था, टोपी बाले ने बिना समय नश्ट किये हुए सारी टोपिया इकठी की और चलता बना, बंदरों ने अपना सर पीट लिया, इसी तरह अपनी कुछ करने से पहले सोचो, कोई ना कोई रास्ता जरूर निकलता है, ठीक है?